ये कोन है और ये रहा इस कोन का बेस, जो कि एक circular base है। ये एक सर्कल है। Let us से इस सर्कल का रेडियस है आर। ये रहा इस कोन का हाइट और ये जो लेंथ है, इस लेंथ को इस कोन का slant height कहा जाता है। चलिए इसे हम एल से डिनोट करते हैं। इस कोन का ये जो नीचे वाला हिस्सा है, जो कि इसका circular base है, वो एक प्लेन सरफेस है, लेकिन ये, ये एक कर्व्ड सरफेस है। इस सरफेस का, इस कर्व्ड सरफेस का एरिया कहा जाता है कि ये बराबर होता है pi into radius of the circular base into the slant height. पर क्यों? आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि curved surface area of a cone ये पाई आर एल के बराबर क्यों होता है। चलिए इसी कोन को कॉपी कर लेते हैं, थोड़ा छोटा करके कॉपी करते हैं। यहाँ पर यही कोन है, हमारे पास जगह कम है इसीलिए इसे छोटा करके ड्रॉ किया गया। अब हम क्या करेंगे, इस कोन को इस जगह से सीधे हम काट लेंगे, कुछ ऐसे। हमने इसे काट लिया। काटने के बाद अब धीरे-धीरे हम इसे खोलेंगे, कुछ इस तरह से हम इसे खोलेंगे। जब हम इसे पूरा खोल लेंगे तो हमें इस तरह का एक सेक्टर मिलेगा। सर्कल का पार्ट होता है सेक्टर। अब यहाँ पर दो चीज़ें, एक तो ये वाला लाइन सेगमेंट और ये जो कर्व्ड लाइन सेगमेंट है, इन दोनों का लेंथ कितना होगा, सबसे पहले हमें ये पता करना होगा। वेल, ये रहा वो कोन। अब आप गौर से देखें, ये इसका slant height है। हमने इस कोन को कुछ इसी तरह से काटा था और जब हम इसे खोलेंगे तो ये जो slant height है, जो कि हमने माना था एल है, वही एल है ये वाला लेंथ। ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात, इसका जो बेस है, जो सर्कल है, उस सर्कल का जो सरकमफरेंस है वही इस कर्व्ड लाइन के बराबर होगा। आप ध्यान से देखें, हम अगर इसे यहाँ से काटते हैं, इस तरह से हमने इस कोन को काटा था, तो आप गौर से देखें ये जो बेस है, बेस का ये जो सर्कल है, ये यहाँ से कटेगा और इस तरह से ये खुल रहा है, ऐसे ये खुल रहा है, जो कि आपको यहाँ पर लाल रंग के यहाँ कर्व्ड लाइन में आपको दिख रहा है। तो ऑब्वियसली चूँकि इसका जो रेडियस है, ये रेडियस आर हमने माना था, तो ये जो सर्कल का सरकमफरेंस है, ये सरकमफरेंस कितना होगा, two into pi into R. हमें पता है सर्कल का सरकमफरेंस होता है two into pi into radius of the circle. Obviously ये जो कर्व्ड लाइन है ये टू पाई आर के बराबर ही होगा।
ओके, अब आप गौर करें कि ये जो है, ये, ये सेक्टर, ये सेक्टर एक सर्कल का पार्ट है। ये रहा वो सर्कल। ये सर्कल कैसा सर्कल होगा? ये सर्कल ऐसा सर्कल होगा जिसका रेडियस होगा एल। अब आप देखिए इस सर्कल का area obviously pi into radius का स्क्वायर होगा। रेडियस कितना होगा इस सर्कल का? एल, तो पाई इंटू एल स्क्वायर्ड। अब ये जो सेक्टर है, ये जो सेक्टर है, इस सेक्टर का एरिया कितना होगा? ये बराबर होगा area of the circle into ये जो सेक्टर है, ये सेक्टर इस सर्कल का कितना टाइम्स है? क्या ये हाफ टाइम्स है, दैट मीन वन हाफ है, या वन थर्ड है, या वन फोर्थ है? How many times of this circle is this sector? ये सेक्टर इस सर्कल का कितना टाइम्स है? That mean area of the sector is equal to the area of the circle which is pi L squared into how many times of this circle is this sector. अब ये जो है how many times of this circle is this sector, मतलब सेक्टर इस सर्कल का कितना टाइम्स है, ये हम कैसे पता लगाएंगे? इसके लिए एक ट्रिक देखें। ये जो सर्कल है, इस सर्कल का सरकमफरेंस कितना है? Two pi L, two into pi into इस सर्कल का जो रेडियस है वो टू पाई एल। अब ये सेक्टर इस सर्कल का उतना ही टाइम्स होगा, उतना ही गुना होगा जितना गुना कि two pi r two pi L का होगा। अगर two pi r two pi L का आधा हुआ तो सेक्टर सर्कल का आधा होगा। अगर two pi r two pi L का वन थर्ड हुआ तो फिर सेक्टर इस सर्कल का वन थर्ड होगा। अगर two pi r two pi L का वन फोर्थ हुआ तो फिर ये सेक्टर इस सर्कल का वन फोर्थ होगा। तो फिर इसी चीज़ को हम ऐसे लिख सकते हैं कि pi L squared into two pi r divided by two pi L. अब यहाँ से ये टू पाई और ये टू पाई न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाएगा और ये डिनोमिनेटर वाला एल न्यूमरेटर के एक एल को कैंसिल करेगा। बचा क्या? Pi into L into R. इसी को हम pi into R into L लिख सकते हैं। और ये जो सेक्टर का एरिया है, चूंकि हमने इसी कोन को काटते हुए फिर खोलते हुए इस सेक्टर को बनाया था, दैट मीन इसी सेक्टर को अगर हम मोड़ दे तो ये कोन बनेगा और इसका जो एरिया होगा इस कोन का Curved Surface Area होगा। तो हम कह सकते हैं कि एक कोन का Curved Surface Area होता है pi into R into L. अब अगर आपको जानना है कि एक सिलेंडर का Curved Surface Area कितना होता है तो फिर स्क्रीन पे दिए गए इस लिंक को आप क्लिक करें, आपको वो वीडियो मिल जाएगा।